Hello everyone, I welcome you all to our channel. तो जैसा कि बहुत सारे बच्चे जिन लोगों का बैक लग जाता है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में, वो फेल हो जाते हैं किसी वजह से और उनके पास ऑप्शंस नहीं होता है कि आखिर वो क्या करें, आखिर फाइनली उनको क्या करना चाहिए, क्या प्रोसेस है, वो कंप्लीट प्रोसेस हम लोग जानेंगे इस वीडियो में। उनको क्या करना है अगर उनका कोई बैक लग जाता है, उनको पेपर्स वो देना चाह रहे हैं, वो कैसे कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों के लिए यहाँ पे complete solution Aligarh Muslim university के द्वारा निकाला गया है, जो कि छः सात तारीख का डेट है, ठीक है। आखिर ये इसमें क्या क्या चीज़ है, कैसे करना होता है, उन सारी चीज़ों को हम लोग बात करेंगे। जो भी बच्चे जिनका भी फाइनल ईयर और टर्मिनल पेपर्स, मतलब मान लेते हैं किसी का फोर्थ सेमेस्टर में बैक लग गया, किसी का थर्ड सेमेस्टर में कहीं पे बैक लग गया, who have failed to graduate after their even semester, क्योंकि इवन सेमेस्टर अभी खत्म हुआ होगा, इन सिक्स सेमेस्टर खत्म हुआ होगा, जो बच्चे भी फेल हो गए इन that case, ठीक है, may apply for appearing in the graduating examination. मान लेते हैं आपका फोर्थ सेमेस्टर में किसी में बैक लग गया हो, आपका थर्ड सेमेस्टर में किसी में बैक लग गया हो, कोई पेपर आपका ऐसा हो रहा हो क्लियर नहीं हो पाया हो, क्योंकि टर्मिनल सेमेस्टर में ऐसा हो सकता है, पॉसिबिलिटीज है, या फाइनल ईयर वाले पेपर में आपको ऐसा हो गया हो जो आपने पास नहीं किया या आप भूल गए, मिस कर गए, इन that case आपको क्या करना है, download the graduating examination form. आपको एक ग्रेजुएटिंग एग्जामिनेशन फॉर्म डाउनलोड करना है और हॉल टिकट करना है। कहाँ से डाउनलोड करना है, AMU controller examination dot com, इन जगह से आपको डाउनलोड करना है। आपको जाके दो सौ रुपये का चालान कटाना है, ठीक है। The PDF copy of the examination form, examination forms का पीडीएफ कॉपी और हॉल टिकट जो आपको मिला था, along with the challan, bank challan receipt of दो सौ रुपए का बैंक चालान रिसीट जो कि आपको बैंक से जाके कटवाना होगा। वही अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अंदर में आपको एसबीआई बैंक मिल जाएगा, इंडियन बैंक, बहुत सारे बैंक से आप एसबीआई से जाके इसको कटवा सकते हो। Duly filled and sign is to send to exam dot C O E at the rate A M U dot A C dot in. आपको ये मेल करना है कब, बिफोर फाइव पी एम बाई पंद्रह जुलाई दो हज़ार तेईस। पंद्रह जुलाई दो हज़ार तेईस से पहले आपको वहां पे जाके मेल कर देना है, ठीक है। अब ऐसा आपको कुछ जाने होने की जरूरत नहीं है, ये सारी चीजें जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ऑनलाइन हो गया है, सिर्फ एक बैंक चलान के लिए आपको बैंक जाना है, बाकी कहीं आपको जाने की दौड़ने की जरूरत नहीं है। Only those under graduate students, मान लेते हैं कि जो बीए से हैं, बीएससी से हैं, बीकॉम से हैं, जिनका दो अनक्लियर पेपर है, मान लेते हैं कि एक पेपर अभी का है या दो अनक्लियर पेपर है, आर परमिटेड टू अपियर। तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी दो हज़ार चौदह से अराउंड से सेम चीज, यही प्रोसेस वो फॉलो कर रहे हैं कि आपका दो अनक्लियर पेपर को ही अलाउ करते हैं, आप उसमें अपियर हो सकते हो, ठीक है। कि अगर आपका दो बैक पेपर है तो आप उसमें अलाउ हो सकते हो। इसका मतलब अगर आपका कोई बैक अगर पहले का लग रहा है, सपोज कीजिए, मैं आपको इसलिए मैं पहले का बता रहा हूँ क्योंकि ये सिर्फ मैं इसी ईयर के लिए वीडियो नहीं बना रहा हूँ, ये मैं प्रीवियस ईयर वाले बच्चों के लिए मैं बना रहा हूँ, ठीक है। तो मान लेते हैं कि कोई भी, या जो बच्चे आने वाले हैं उनके लिए भी, तो मान लेते हैं कोई बच्चा जिसका सेकेंड सेमेस्टर में दो पेपर में बैक लगा, फोर्थ सेमेस्टर में भी एक दो पेपर में बैक लग गया, तो देखो अगर आपको सेकेंड सेमेस्टर में अगर आपको बैक लग रहा है ना, तो आप उसको फोर्थ सेमेस्टर में क्लियर करके खत्म करो, या उसको सिक्स सेमेस्टर में क्लियर करके खत्म करो, उसको फाइनल तक मत लेकर के जाओ।
ठीक है। अगर आप उसको फाइनल तक लेकर के जाओगे तो फिर तो आपका हो गया, आपको दो ही पेपर अलाउ होता है लास्ट में, आप उसको क्लियर कर ही नहीं पाओगे, आपको ग्रेजुएशन का डिग्री ही नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आपका दो अनक्लियर पेपर और एक post graduate students for M A, M S C, M Com, जिसका एक अनक्लियर पेपर होगा वही सिर्फ एग्जामिनेशन में बैठ सकता है, हर कोई नहीं बैठ सकता है, ठीक है। उसके बाद the notice is however not applicable to the student of the faculty of engineering and technology. Engineering faculty of engineering faculty और टेक्नोलॉजी के लिए ये एप्लीकेबल नहीं है, मेडिसिन, यूनानी, इन सब के लिए भी एप्लीकेबल नहीं है और लॉ के लिए भी एप्लीकेबल नहीं है। Graduating examination will not be held in a course where it is permissible at an ordinance. उसके बाद the examination fee of rupees 200 to be deposited at State Bank of India AMU branch. The bank challan receipt is to be attached with the form while submission. जैसा कि मैंने आपको ऊपर में ही बता दिया था कि आपको एसबीआई से आपको ये सारी चीजें करनी है। और the graduating examination schedule will be notified on the websites. आपका जो एग्जाम होगा उसका डेट आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा, आपके डिपार्टमेंट की तरफ से भी आपको मिल जाएगा नोटिस, ठीक है। तो आप जाकर के एग्जामिनेशन दे पाओगे। और ये वीडियो सभी के लिए है, जो भी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एडमिशंस लिए हुए हैं उन सबके लिए एप्लीकेबल सेम प्रोसेस होता है। M A, M S C, M com, हर किसी के लिए सेम ही प्रोसेस होगा, बस कुछ पार्ट को हटाया गया है, फैकल्टी ऑफ इंजीनियरिंग को, मेडिसिन को, यूनानी को, बाकी सबके लिए सेम प्रोसेस होगा। आपको सेम प्रोसेस यही फॉलो करना है, इसी बेसिस पे आपका सारी चीज होगी। अब देखिए यहाँ पे वो क्या है जो मैं आपको जस्ट ऊपर में बात कर रहा था ग्रेजुएटिंग एग्जामिनेशन फॉर्म की। तो यहाँ पे जैसा मैंने आपसे बात किया था कि यहाँ पे क्या है ग्रेजुएटिंग एग्जामिनेशन फॉर्म का, जैसे मैंने यहाँ पे ऊपर में कहा था कि आपको डाउनलोड करना है ग्रेजुएटिंग एग्जामिनेशन फॉर्म और हॉल टिकट। तो ग्रेजुएटिंग एग्जामिनेशन फॉर्म ये रहा आपका, आप यहाँ से आप इसको देख सकते हो, ठीक है। इसको आप यहाँ से डाउनलोड करोगे और यहाँ पे आप अपना पेपर कोड डालोगे, दो पेपर कोड आपको हाईएस्ट अलाउ होता है, एनरोलमेंट नंबर डालोगे, फैकल्टी नंबर डालोगे, हॉल डालोगे, किस हॉल में रह रहे हो, कोर्स आपका जिसमें है, address, district, state, pin code, आपको ये सारी चीजें मेंशन करनी है। आपको 200 रुपए का चला, बला-, अ, चलान आपको इसमें अटैच करना है with photograph also submitted along with the form. यहाँ पे आपको फोटोग्राफ भी जरूर से लगाना है, ये मत सोचिएगा कि आपको नहीं लगाना है। एंड ये this is about hall ticket. Hall ticket में आपका नाम, enrolment number, faculty number, course, hall, student का फोटो लगेगा। यहाँ पे भी यही सारी चीजें अटैच होंगी एंड देन आफ्टर आपको इसको सेंड करना है। तो ओवरऑल थिंग ये है, इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।